गुड मॉनिंग एवरीवन मैं अब थाकरोधी वीट सिंग फॉम स्पेस्स आर्टेक्ट्स आज से पहले हमने काफी आर्टेक्टर रिलेटेड और साइट रिलेटेड साइट विजट्स रेगलर साइट विजट्स आपके साथ शेयर की हैं तो आज हम कुछ डिफरेंट कुछ कुछ निया करने जा रहे हैं तो आज मैं आपको हम ब्लॉक सुरू करने जा रहे हैं तो उसके बारे में आपको आज इंट्रिद्यूस करेंगे लोग ने जैनली में को कहते हैं कि अच्छा जो आप चीज़ कहरो यह प्रैक्टिकली पॉसिबल है तो मैं आपको दिखाता हू क्यों मैं केつाओ की यह बग्रिकली मुझे शेट भाख रहे हैं कि इसमीं मेरे शेटल मशलुडब लगया पर मुझे शेटल लगया पिर वर मुझे अच्छा है तो देखते हैं क्या वैसे सबसे सही बता क्या मेरी वाइफ में इसा लड़ती है वैसे मुझे परसनली यह लगता है कि इसे ब्लाक टी-शिर्ट या वाइट शिर्ट पहननी चाहिए एक तो टाइम नहीं वेस्ट होगा कपड़े चूसकते में और बंदा दूझी क्या है और हम मैं हूँ तयार और अब मैं जाना लगाओं अपने किसी फ्रेंड के यहां उनके स्टर्ड फार्म्स हैं और काफी देर से कह रहे थे चक्कर लगाओं और मैं चलो आज संडे है तो क्यों ना टाइम पास हैसे ही किया तो आपको तिखाएंगे आज बहुत सुंदर सुंदर हो और बड़ी अलग अलग नसलों की होसेज है वह आपको वहां जाकर वही बताएंगे कि कौन-कौन से क्या है खासियत और मुझे ऐसा उनके साथ कही डिसकेशन भी चल रही हैं कि हम क्यों ना उसको एक रीक्रियेशनल स्पेस पनाए तो मुझे यह ज़रूर गाइड करना कि अगर ऐसी रीक्रियेशनल स्पेस जिलंदर के आसपा सो आप लोग वहां जाना पसंद करोगे के नहीं करोगे तो स्टे टून्ट वहां जाके मिलते हैं थांक्यू मैं अब जा रहा हूं वही फार्म स्पे जहां पे आपको तिखाएंगे वन फेस्ट होसे और यह अभी मैं पठान को टॉंक से राइट लूगा तो इम्रिसरवला हीवेय वहां से जो पठान पोड के लिए टोल आते हैं वहां से राइट हैं बाकी जा मैं जा रहा हूं इनको मैं यह रिवर के लिए भी कह रहा था कि रिवर पास है आपको रीक्रियेशनल स्पेस बना लो आप भी मु कि द्राइब है जलंतर से और यहां पे छोटी कोटेज बनते हैं कुछ ऐसे मैं आइडिया दे रहा था हैं को यहां पे छोटी आता हैं यहां कोफी शॉप बन जाए यहां पूरा ऐसा हब डिजाइन कर लिए हैं जब फेसे में जो इसकी ड्वेल्मेट चलती रहे हैं और अगर हम एक तरह पिंड का मौल दिखा देंगे तो हमारे शेयर को लोग ले तो यह बड़ा अच्छा हो आप भी आपको दिखाता हूं और आप बताना की कैसा लगता है अब अब देखते हैं अब बीर को होट से पसंद आते हैं कि नियूँ तो हमने गाड़ी ने पीछे गल्ती से बाग कर दी फिर बीज़ भाई साब करते हैं कि ना मैं तो ना गाड़ी में बैट नहीं तो फिर हमने का चलो वॉक ही कर लेते हैं तो आप दिखाते हैं और यार पिंडो में वॉक करने करने का अपने ही मज़ा है मलब फ्रेशनेस और वो सब दुआ धान बहुत कम और उस चीज का अलगी मज़ा है चलो देखते हैं आपको पसंद आते हैं कि नहीं कौर से बड़े श तो यह जगह है तो आप लोग बताना कि ऐसी जगह पर आप लोग आना पसंद करोगे कि नहीं अगर हम यहां कॉर्टेजर्स यहां कुछ ऐसी चीज बनाएं तो आज आपको मिलते हैं चौजरी साब से और घूडों के बरे में आपको काफी देर से आपको बूल रहा था कि कि आपको मिलाएंगे गोडों के साथ पहले उनके ओनर से मिलाते हैं और में को बता रहे थे इनका यह एक चैंपिन गोड़ा है तो इससाब तुसी केड़े कोड़े बारे दासरे सेगे ते की उन्दी खासियत है अज थोड़ी कोड़ें बारे नॉलेज देना चान्या सी कि चौड़ी साफ नो मैं हुने भी गाल का रहा है से कि कुछ शेदा दा प्रोजेक्ट करना चाहिए सानों कि जित्थे कोई स्टर्ट फार्म दे विच कोटेज बनाई हैं जान जित्थे छोटी गेट तोगेधर हो सके छोटी किटी पार्टी जो सकन लोग की नेचर नो समझ साथी नेक्स जनरेशन नो आए वाइडलाइफ अरे भी पता लगे जानवा वरे भी पता लगे पेट्स वारे भी पता लगे मतलब कई बच्चे नो तो यह नहीं पता होना कि मतलब गान दूद गिर्दा देंदी है मैं ठीक रहा है कि तो वो सारी नॉलेज जरूर सानों नहीं रूट्स नाल भी जोगे तो यह सब इनना नो पूरियाना सारे ना मिला देओ मैं कैमरा दूसरे पासे को यह नाम है अपक्ची और यह दो यह तारह दर जंद डिस्टिक दे चैंपियन खोड़ है और इस दी एजडियर सेवनिएच एट और इस दी आइजडियर और 63 प्रफ्रश चाओड़ बहुत शोना गोड़ा सी ओंदेना वी एकवरी मिला दे हो अब भी बहुत सोने-सोने होट से जाय है और कहने हर होट दी अपनी नेचर उंदी अलग तरह दी नेचर उंदी है कई ऐसली हैंडल हो जानदे कई आखे तरीके हैंडल हूंदे हैं इस मार्वरी कोड़ा नाम अनी केता जी और एक जोद्पूर चैंपियन कोड़ा वया दाना अग्ता जिटा है और मदर साइड जेली है वो के लिगार ब्लड लाइन है और एदी एज 30 मंत होगे एज और एदी हाइज 62 इंच आएज नुकरा कोड़ा जे शूर्या ब्लड लाइन है और एदी एज यह बहुत 60 के रहे है और एदी हाइज 63 इंच आज आएज आए बाद इस होना कोड़ है अगल की अगजा आए इसे अग्रान कोड़ है और यहां पर काई भी रखती हैं दोkov पुम्हारे ये वहता ये चाहरी प्राइट यह थीए और दूद है इन लगता है वो नाचुरी पिए लोग दाते हो सकते हैं दूद के अपो टेस्स मताता हूं किया डिफेंस है तो इस दूद का वैसे सच्चा ही बताऊं तो टेस्ट का तो नहीं मैं कुछ तो दूद करेंगे तो वैसे ही एक जो फीड डाली है वो भी ऑर गैनिक है ऐसे ही इस पर हुशारपूर आगे किया था वहां पर वो गहते है कि जो बक्री का दूद है क्योंकि वह पक्री नैच्रल घाती है नैच्रल दूद है तो उसी दूद से घी बनता है तो वह ऐसी चीज़ है अगर हम यह चीज़े अपनी रेगुलर लाइफ में डालने तो मैंको लगता है कि वैसे ही बता है लाइफस्टाइल का बहुत बड़ा चीज है और यह कभी हमारे विलेचस में एक रेगुलर अक्टिविटी होती थी हर घर में होता है बट मुझे यह लगता है आने वले टाइम में यह नेक्स लग संब जो लोग अपनी जगा पे गाये को बड़ कर सकते हैं या एसे फोर्से रख सकते हैं या हैंस कोई भी ऐसा घर प्लान करें हो जहां प झाल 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 झाल